कि अधार दोस्तों वेडियूं फेसलिफ्ट कई बार स्पाइड हुई है और इसका लॉंच काफी नियर है इंडिया में तो इस प्राधारीत आपके अपने चैनल ऑटोमोटिव इंडिया दौर टेंडर बनाया गया जो कि इसके डिजाइन को कुछ अटक दिखलाता है आपे front पे new Hyundai का sensor spotiness grill देखने को मिलता है जो कि काफी आइड़ल कल नी और साथ में जो fog light है वो भी आपको projector देखने को मिलती है लेकिन हावयले ड़ीन सेटप के साथ तो यहां पर आपको new 16-inch के alloyables देखने को मिलते हैं साथ में आपको ORVM पर turn indicator देखने को मिल जाते हैं chrome door handles आपको accessories का pack देखने को मिलते हैं पीछे मेजर चेंज है वो LED tail light आपको elongated design के साथ काफी खुब सुर्ट लग लग लिए है जो कि इसके back look को complete SUV का fill देती है और नीचे में आपको नया bumper देखने को मिलता है जो कि golden finish के साथ आता है यहां पर आपको पहले से sunroof तो देखने को मिल जाती है लेकिन इस बार sunroof में एक नया feature आड़ा है जो कि आपको voice control से इसको आप control कर सकते हैं जो कि काफी बहतरीन बात है साथ में आपको rear window curtain देखने को मिलता है जो कि sunset है साथ में आपको remote engine start और काफी सारे blue link के नए features देखने को मिलता है जो कि अभी तक venue में नहीं आए थे लेकिन बाकी गारियां में आ गहीं थे इंटियर इस बार काफी खुबसूरत कर दिया गया है यहाँ पर main attraction है 10 inch का infotainment system जो कि काफी खुबसूरत लग रहा है यहाँ पर आपको 360 degree camera देखने को मिलती है जो कि काफी plus point है साथ में आप आपको charging socket है और आपको wireless charging देखने को मिलती है इंटियर काफी balanced है और आपको काफी AD cabin देखने को मिल जाता है यहाँ पर space तो पहले जैसा है लेकिन आपको पीछे में यहाँ इस event और आपको air purifier देखने को मिलता है यहाँ पर strength काड़ी की बढ़ाई गई है और यहाँ पर six airbags based model से जो कि सरकार ने यहाँ पर compulsory करने जारी है जो कि आपको facelift से देखने को मिलने वाला है launch date आपको 2022 टक हो सकती है और pricing आपको 25,000 टक इंक्रीज हो सकती है तो वीडियो देखने को मिलता है